हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi 8 के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके प्ले स्टोर के बारे में कि अगर आप लोगों के फ़ोन में प्ले स्टोर काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो गाइस देखिए, प्ले स्टोर अगर काम नहीं कर रहा है तो सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करिए, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। आ, या फिर आप लोग प्ले स्टोर को लॉन्ग प्रेस करें, ऐप इन्फो पे जाए इसके और आप लोग को इसका डाटा को क्लियर यहाँ पे कर देना है। डाटा क्लियर करने में क्या होगा कि अगर कोई भी गलत एक्टिविटी प्ले स्टोर में हुई होगी तो वो फिक्स हो जाएगी। ओके, सो इस टाइप से भी हम अपने फ़ोन में प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं प्ले स्टोर की। उसके बाद अगर इस यह ट्रिक से भी काम नहीं बनता है तो सबसे लास्ट में तरीका यूज़ करेंगे हम अपने फ़ोन में। आ, इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे, इसके प्ले स्टोर के ऐप इन्फो पे जाएंगे और हमें इसको अनइंस्टॉल एंड अपडेट पे क्लिक करना है। और देखिए इसमें अनइंस्टॉल नहीं होता, ये अपडेट होगा। ओके, तो हमें सिंपली इसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद डेफिनेटली हमारे फ़ोन में प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ओके, एंड इसके अलावा कोई भी आप लोग को कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हमने आप लोग को तीनों ट्रिक बताए हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। एंड आप लोग को इसके अलावा और कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।